जरूरी सूचना, हमें उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आती होगी और साथ ही आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे होगा ये कि जब हमारे चैनल पे 1000, 2000, 3000, 4000 गिनती के सब्सक्राइबर हो जाएंगे, उस दिन हम उसी गिनती के रुपए से गरीबों या ज़रूरतमंदों को कुछ ना कुछ उस गिनती के पूरे होने की खुशी में कुछ ना कुछ फ्री में खिलाएंगे। धन्यवाद।
सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमित श्रीवास्तव और स्वागत करता हूं अपने चैनल के एक नए वीडियो में, जो कि indian train simulator के एक नए वीडियो से रिलेटेड होने वाला है। और आज हम एक अपने ही ट्रिक से, जो कि पुरानी अपनी ट्रिक चली आ रही है, उसी से wag7 इंजन वाले ऑप्शन में हम ओपन करने वाले हैं। तो आ जाते हैं हम wag7 में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो wag7 का टॉप स्पीड है वो है 120, एक्सीलरेशन है 75, ब्रेकिंग है 65 और पुलिंग कैपेसिटी है 16, यानी कि 16 डिब्बों को ये अपने पीछे लगा के खींच सकती है। तो बहुत पावरफुल इंजन है, भले ही स्पीड इसकी कम ही, लेकिन जो पुलिंग कैपेसिटी है वो बहुत तगड़ी है। तो यहाँ पे हमारे पास जेम्स कुछ बचे हुए थे, जिसमें हमने 4 ब्लूप्रिंट ले लिए हैं। और अब हमें अपने जेम्स को लाने के लिए हमें पुरानी ट्रिक, जो कि हमारी पुरानी ट्रिक चली आ रही है, उसी को आजमाना पड़ेगा। उसके के लिए हमें जाना होगा रिसेंट ऐप में और ऐप को हटा देना होगा indian train simulator के, और दोबारा से ऐप को खोलना होगा, क्योंकि जो अभी हमने 4 ब्लूप्रिंट लिया है पहले उसको अपने जीमेल आईडी, अपने आईडी में उसको सेव कर लेते हैं। सेव ऐसे होगा कि जब हम किसी भी गेम को ओपन करते हैं दोबारा से, तो वहाँ पे लोड लेता है हमारा ये अपना जीमेल आईडी और गूगल प्ले आईडी। तो वो आईडी लोड लेने के समय हमारा जो अपडेट रहता है, जो हमने किया रहता है कुछ ना कुछ, वो सेव हो जाता है। तो यहाँ पे हमने लोड ले लिया, साइन इन कर लिया और वो हमारे आईडी में सेव हो चुका है जो हमने अभी एक्टिविटी किया है अपने आईडी पे। तो अब हम दोबारा से अपने indian train simulator के ऐप इन्फो में जाएंगे और क्लियर स्टोरेज कर देंगे। इससे होगा ये कि हमारा जितना भी डाटा है गेम का वो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद हम जाएंगे अपने गेम में। गेम में जाने के बाद हम जैसे ही अपने गेम को नया नया खोलते हैं, वैसे ही हमारा जो गेम है वैसे ही खुलेगा। और वहाँ पे हमें रेडी टू प्ले करना है, एक्सेप्ट करना है प्राइवेसी पॉलिसी और टर्म ऑफ सर्विस को। यहाँ पे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और बढ़ते हैं आगे की तरफ। यहाँ पे आप अगर वीडियो को रोक के इनके प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे हमने साइन इन कर दिया है, 50 जेम्स हमारे पास आ चुके हैं और साथ ही साथ 2550 कैश जो थे वो साइन इन करने के बाद वो भी हमारे आईडी में आ चुके हैं। अब हमें दोबारा से जाना है गैराज वाले ऑप्शन में और वहाँ जाके wag7 के कुछ और ब्लूप्रिंट हमें लेने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आ, हमारे पास लगभग दस ब्लूप्रिंट आ चुके हैं। तो पिछली बार चार, इस बार छः, तो यानी कि अभी छः और हमें करने हैं। तो अगले जो अगला हमारी बारी रहेगी उसमें हमारा सारा ब्लूप्रिंट आ जाएगा wag7 का। तो हमने रिसेंट से ऐप को हटा दिया है। रिसेंट से ऐप को हटाने के बाद दोबारा से ऐप को खोल लिया है और इसके लिए हमें लोड लिवाना है। अपने जितने भी एक्टिविटी हमने किया है वो हमारे आईडी में सेव हो जाए, इसके लिए हमने ये जो रीलोड वाला ऑप्शन चूज किया है कि अगर रीलोड हो जाता है तो इससे हमने जो एक्टिविटी किया है वो सेव हो जाता है हमारे आईडी में। कभी-कभी कोई लोग अपने वीडियो में ट्रिक बताए हैं कि हाँ डायरेक्टली ये ट्रिक आजमाते हैं और वो दोबारा से गेम को खोल के उस चीज़ को अपने आईडी में सेव नहीं करते हैं और उनका जो पुराना डाटा होता है वो भी उनके साथ-साथ डिलीट हो जाता है। तो जब भी आप किसी भी ट्रिक को कीजिए, एक बार, हर एक बार आपको गेम को बंद करके रिसेंट से हटा के दोबारा से उसको ऐप को खोलना है, ताकि आपके आईडी में वो जो एक्टिविटी आपने किया है वो सेव हो जाए। और उसके बाद अगर आप किसी भी गेम के डाटा को डिलीट करते हो तो वो डिलीट पूरी तरह से नहीं होता है, वो आपके आईडी में सेव रहता है। अगर आप एक बार अपने गेम को भी अनइंस्टॉल कर दोगे तब भी वो आपके गेम में, गेम की आईडी में सेव रहता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता। तो हमने दोबारा वो ट्रिक आजमा के और जो भी अपने क्लियर डाटा करना था वो हमने कर लिया है और दोबारा से साइन इन किया तो हमें पचास जेम्स मिल चुके हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं wag7 हमारा ओपन हो चुका है और हमने डाउनलोडिंग एसेट के लिए लगा दिया है। एसेट हमारा डाउनलोड हो रहा है। अगर आपको वीडियो ये पसंद आया हो और हमारा जो ट्रिक है वो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में एक बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लीजिएगा। उससे होगा ऐसा कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको पहुंचेगी, तो आप तुरंत नोटिफिकेशन बार में अपने मोबाइल के जाके वहां से आप वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा वीडियो को, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो यही था, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।